हाई मेरा नाम अनीस खान है और आज हम अपने यूटूब चैनल के फीचर और स्टेटस कैसे इनेबल करेंगे वो देखेंगे अगर आप चाते हैं कि यूटूब के कुछ फीचर और स्टेटस एक्टिविट हो जाए तो उसकी लिए आपको उस फीचर को इनेबल करना होता है उसके लिए आपको यूटूब पर साइन इन करना होगा जैसे ही आप साइन इन करते हैं आपको यहाँ उपर राइट साइड में क्लिक करना होगा उसके बाद आपको यूटूब स्टुडियो पर क्लिक करना होगा जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने ये पेज ओपन होगा आपको लेप साइड में Created Studio Classic पर क्लिक करना होगा उस पर क्लिक करने के बाद Order पर क्लिक करके Submit कर दीजिए जैसे ही आप Submit करते हैं आपके सामने ये पेज ओपन होगा यहाँ पर आपको लेप साइड में चानल पर क्लिक करना होगा जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं स्टेटस एन फीचर्स में आपको अपलोडिंग, मौनेटाजेशन, लॉंगर वीडियोज, अनलिस्टेड एन प्राइवेट वीडियोज, कस्टम थम्नेल, एक्स्टरनल एननोटेशन, कस्टम यॉरेल इन सब फीचर्स को इनेबल करना होगा वरना इस फीचर्स को आप अपने वीडियोज में यूज नहीं कर सकते यहाँ पर आपको काफे सारे फीचर्स, इनेबल दिख रहे है, जिसको मैंने एक्टिवेट कर दिया था और कुछ इनेबल दिख रहे है, इसका मतलब मैं इस फीचर्स को पाने के लिए अपात रहूँ जैसे ही मैं उस फीचर्स को कॉलिफाई कर जाऊंगा, तो यहाँ पर इनेबल हो जाएगा जैसे ही आप देख सकते हैं कि अब इसको एक्टिवेट करने के लिए मुझे यहाँ पर क्लिक करना होगा इस तरह आपको इन सारे फीचर्स को कॉलिफाई होना है और उसको कॉलिफाई होने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है यह मैं आने वाले वीडियो में बताते रहूंगा अगर आपको यह फीचर्स एक्टिवेट करने के और भी तरीके पता है और आप हमें बताना चाते हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में टाइप करके हमें बताईए हाई अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक बटन पर क्लिक कीजिए अगर आप मुझसे कुछ पुछना चाते है तो कमेंट बॉक्स में टाइब कीजिए अगर आप मेरे आने वाले लेटिस वीडियो से अपडेट रहना चाते है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए